samacharplus, खबर वही जो हमने कही। samacharplus, खबर वही जो हमने कही।
कहते हैं भाई बहन का प्यार किसी दुआ से कम नहीं होता, वो चाहे दूर भी हो तो गम नहीं होता। अक्सर रिश्ते दूरियों से भी फीके पड़ जाते हैं, पर भाई बहन का प्यार कभी कम नहीं होता। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं वैद्य रितिका गौतम और स्वागत करती हूं आप सभी का इस खास कार्यक्रम में जिसका नाम है कैसा हो आपका रक्षा सूत्र। Rakshabandhan को लेकर बाजार रंग बिरंगी राखियों से सजकर तैयार हैं। इस त्योहार में बहन अपनी भाई की कलाई पर राखी बांधती है, उनके लिए प्रार्थना करती है और सुरक्षा कवच सुरक्षा का वचन लेती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस त्योहार का इतिहास क्या है, इसकी शुरुआत कब और कैसे हुई होगी? वही अगर इस बार की राखी की बात करें तो लोगों में असमंजस है कि Rakshabandhan 11 को मनाएं या 12 को। तो चलिए इन सारी बातों पर विस्तृत चर्चा करेंगे और उसके लिए मैं स्वागत करती हूं अपने स्टूडियो में आचार्य कृष्णकांत जी का। आचार्य जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि अभी हमने देखा, इस बार लोगों के मन में असमंजस है, ये दुविधा है कि आखिर वो राखी Rakshabandhan का जो त्योहार है वो 11 अगस्त को मनाएं या 12 अगस्त को, तो आप लोगों की शंका को दूर करिए।
देखिए, सबसे पहले श्रावण का दिव्य मुहूर्त चल रहा है।
जी।
शंका समाधान या शास्त्रों का निर्णय देने के पूर्व मैं samacharplus के दर्शकों को अनंत शुभकामनाएं दे रहा हूं। आपका श्रावण मास Rakshabandhan अति मंगलमय हो और भगवान की महती कृपा हो। देखिए, ऐसा है कि Rakshabandhan के लिए कई पंचांगों में और कई कैलेंडरों में ग्यारह तारीख का वर्णन है, किंतु
जी।
हमने जब अवलोकन किया, कई विद्वानों का मत भी है और निर्णय सिंधु और धर्म सिंधु को जब हमने देखा तो उसमें स्पष्ट लिखा है, अथ Rakshabandhan मस्यामेव पूर्णिमायां भद्रा रहितायां त्रिमुहूर्ताधिकोदयप्याप्न्यापराह्ने प्रदोषे वा कार्यम।
हम्म। हम्म।
उदये त्रिमुहूर्तन्युत्वे पूर्वधुभद्रा रहिते प्रदोषकाले कार्यम। इदं ग्रहण ग्रहण संक्रांति दिनोपि कर्तव्यम। अर्थात शास्त्र कहता है, निर्णय सिंधु का निर्णय है कि पूर्णिमा में उदय काल में तीन मुहूर्त से अधिक रहने वाली भद्रा जब न रहे तब अपराह्न में अथवा प्रदोष में Rakshabandhan करना चाहिए। दूसरा कहता है उदय काल में तीन मुहूर्त में से कम पूर्णिमा रहते पहले दिन भद्रा के न रहने पर प्रदोष आदि काल में करे। इसे ग्रहण और संक्रांति दिन में भी करना चाहिए।
जी।
देखिए, ऐसा है, शास्त्र कहता है कि होलिका दहन और Rakshabandhan में ये शास्त्र का जो निर्णय है वह फलीभूत है। इसलिए ग्यारह तारीख को सूर्योदय भद्रा में, पूर्णिमा के पूर्णिमा तिथि भद्रा में सूर्य का उदय हो रहा है और जिसका उदय होता है उसी का अस्त शास्त्र कहता है और भद्रा में ही सूर्य का अस्त हो रहा है और साढ़े आठ बजे तक भद्रा, साढ़े आठ बजे से अधिक भद्रा काल का संक्रमण है और उसके बाद भद्रा खत्म हो रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
तो विश्व पंचांग, महावीर पंचांग और मिथिलांचल के कई पंचांग हैं, कई पूर्व मिथिलांचल के पूर्व कुलपति और हमारे धर्मशास्त्रों में निर्णय यह स्पष्ट है कि ग्यारह तारीख को Rakshabandhan लोग न करें।
जी।
बारह तारीख को साढ़े सात बजे तक Rakshabandhan कर लेना चाहिए, सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है। साढ़े सात बजे तक उस समय पूर्णिमा रहेगा और Rakshabandhan का जो मुहूर्त है वह भी रहेगा। किंतु सूर्योदय भद्रा में सूर्योदय जो है वह पूर्णिमा तिथि में हुआ है और इसलिए पूर्णिमा का मान पूरा दिन भर रहेगा। इसलिए बारह तारीख को Rakshabandhan करना जनता जनार्दन के लिए, सत्य सनातन धर्मावलंबियों के लिए, भारतवर्ष में रहने वाले, देश विदेश में रहने वाले लोगों को करना चाहिए।
अगर
बारह तारीख शास्त्रीय निर्णय है, जो निर्णय हमने पहले भी कहा। दूसरी बात, मैं पंचांग का दूसरे, दूसरा निर्णय, विश्व पंचांग जो वाराणसी से काशी हिंदू विश्वविद्यालय से प्रकाशित है, जहां पर बड़े-बड़े विद्वान गोल्ड मेडलिस्ट के द्वारा यह निर्माण किया गया है, उन्होंने भी अपना निर्णय दिया है। इसलिए इस निर्णय को जनता जनार्दन को बताना अनिवार्य है। उन्होंने Rakshabandhan पर विद्वानों ने निर्णय दिया, उन्होंने निर्णय दिया है Rakshabandhan निर्णय। Rakshabandhan चोपा कर्मांगभूतम सर्वेषामुपाकर्मांतरमस्य विधानात् द्विजातिरेक्तुस उपाकर्माभावात् रक्षाबंधनस्य सर्वेषां विधानात् तेनोदय व्यापिन्यां तेनोदय व्यापिन्यां पूर्णिमायां रक्षाबंधनं युक्तम। कारयच्चाक्ष ततस्त्वादिसिद्धार्थोम चर्चितैः कर्पासैः क्षौमवस्त्राभिर्विचितैः वर्जितैः पुरोधा नृपते रक्ष रक्षां सम्यक वाध्वानिति मानवैः। जेन बद्धो बलिराजा दानवेन्द्रो महाबलः तेन त्वां प्रतिबध्नामि रक्षे माचल माचल। अर्थात यह शास्त्र का निर्णय, निर्णय सिंधु का निर्णय है, मैं अपने तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये निर्णय सिंधु का निर्णय है कि Rakshabandhan जो है वह बारह तारीख को करना श्रेष्ठ है।
आपने जैसा बताया 12 अगस्त को Rakshabandhan का त्योहार हम मना सकते हैं, तो वो सुबह साढ़े सात बजे तक ही।
देखिए, ऐसा है कि चूंकि जिस तिथि का उदय होता है उसी उसी तिथि का अस्त भी होता है।
जी।
दिन भर ऐसे माने Rakshabandhan का मुहूर्त रहेगा, लेकिन मुहूर्त का मुहूर्त जो है सामान्य होता है, उत्तम होता है, अति उत्तम होता है, सर्वोत्तम होता है।
हम्म। हम्म।
तो सर्वोत्तम मुहूर्त साढ़े सात बजे है।
जी।
तो भाई अपना दीर्घायु की कामना अगर चाहते हैं कि बहन से खूब श्रेष्ठ मुहूर्त में हम Rakshabandhan बधावें, तो बहन को भी थोड़ा शीघ्र तैयार हो जाना है।
हम्म।
अब भाई को सबसे पहले तैयार तैयार होकर बहन से आशीर्वाद लेना चाहिए, यही शास्त्र का निर्णय है।
हम्म। जी बिल्कुल। तो आपने सुना कि अगर आपको र-, अगर आपके मन में भी ये दुविधा रही होगी तो आचार्य जी ने साफ कर दिया कि आप Rakshabandhan 12 अगस्त को मनाएं और वो भी जो समय है वो सुबह साढ़े सात बजे तक का समय है। अब स्वामी, अ, आचार्य जी ये बताइए कि ये जो Rakshabandhan का त्यौहार हम मनाते हैं, चलिए ठीक है, लेकिन ज़रा ये बताइए कि इसकी शुरुआत कब से हुई थी? क्या इसके पीछे कोई पौराणिक कथा है?
देखिए, मैं एक बात जरूर कहना चाहूँगा कि हमारे धर्मशास्त्रों में
हम्म।
हमारे धर्मशास्त्रों में लिखा कि भगवान विष्णु के बावन अवतार में जब राजा बलि के दान से खुश होकर विष्णु ने राजा बलि से वरदान मांगने को कहा, तब राजा बलि ने भगवान विष्णु को अपने साथ पाताल ले गए और साथ रहने को कहा।
हम्म। हम्म।
भगवान विष्णु बलि के संग पाताल लोक को चले गए।
हम्म।
जब पाताल लोक को चले गए, लक्ष्मी दुखी हो गई। लक्ष्मी दुखी हो गई और बैठकर राजा बलि के पास जा पहुंची।
हम्म।
तो राजा बलि ने सामने जाकर रोने लगी और जब बलि को उनके रोने का कारण पूछा तो राज लक्ष्मी देवी ने अपने भाई को होने की बात कही। इस तरह राजा बलि माता के भाई बहन उसकी इच्छा पूरी की। जब राजा जब लक्ष्मी राजा ने जब लक्ष्मी माता ने राजा बलि को राखी बांधने बांधी, तब राजा बलि ने अपनी बहन को उपहार मांगने को कहा।
हम्म।
तो देखिए शास्त्र कहा कि तब माता लक्ष्मी ने उपहार में अपने पति भगवान विष्णु को मांगा और पाताल लोक छोड़कर अपने साथ जाने को कही। यही परंपरा है। राजा बलि वचनबद्ध थे, इसलिए बहन की इच्छा को पूरी की और विष्णु लक्ष्मी को साथ जाने को कहा।
हम्म।
कहने का यह, यह समय सावन पूर्णिमा था और सावन पूर्णिमा तिथि में ही ऐसा शास्त्रों का निर्णय है। इसलिए भगवती प्रसन्न हो गई और राजा बलि भगवान विष्णु को कहे कि अब आप जाएं लक्ष्मी को लेकर के, और उनकी इच्छा पूरी हुई। अर्थात भाई अपने बहन को, बहन अपने भाई को Rakshabandhan जब करती है तो भाई की सारी इच्छा पूरी होती है। और जिस तरह से लक्ष्मी राजा बलि को बांध करके अपनी इच्छा पूर्ण की और भगवान विष्णु लोक, विष्णु को लेकर पाताल लोक से विष्णु लोक की ओर चली, ऐसा ही कामना अगर आज का भाई चाहते हैं तो 12 तारीख को मनाएं। 12 तारीख को श्रेष्ठ मुहूर्त है, 7:30 बजे तक सर्वोत्तम मुहूर्त है, 7:30 बजे का तब उत्तम मुहूर्त माना जाएगा।
जी बिल्कुल। और अगर Rakshabandhan त्योहार के महत्व की बात करें तो क्या सामाजिक महत्व है और क्या धार्मिक व- महत्व है? मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए ऐसा है कि सबसे रितिका जी, सबसे बड़ी बात क्या है कि हमारे धर्मशास्त्र में विज्ञान को लोग जोड़ करके हमारे विद्वानों ने अपना मंतव्य दिया है।
जी। हम्म।
और मंत्रों का जो वेब है वह खुले वैक्यूम में जाता है और व्यक्ति के दिलो दिमाग को स्पर्श करके एक नई ऊर्जा पैदा करता है।
हम्म।
तो जब बहन अपने भाई को श्रद्धा के साथ बांधती है राखी, तो एक तो प्रेम का भाव जगता है, भाई बहन का प्रेम जो है वह भाव जगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी बात, हर साल प्रतिवर्ष भाई कहीं भी रहती है, कोसों दूर रहती है बहन, तो भाई मिलने जाता है, और अगर बहन रहती है तो बहन मिलने जाती है। तो भाई प्रेम की धारा, यह Rakshabandhan प्रेम की धारा को जोड़ता है, भाई बहन के प्रेम की धारा को जोड़ता है और जोड़ करके एक रक्षात्मक, अर्थात यह लगता है कि मेरी बहन मेरे लिए शुभकामनाएं कर रही हैं।
जी।
और विश्वासम फलदायकम, जहाँ शुभकामना होगी, जहाँ अच्छा सोच होगा, जहाँ पॉजिटिव सोच से लोग एक दूसरे से मिलेंगे, तो वहाँ तो जय जय होगा ही।
जी आचार्य जी, आपने बिल्कुल सही कहा। ये जो त्यौहार होता है दोनों ही अपना महत्व है, सामाजिक महत्व की भी अगर बात करें और धार्मिक महत्व की। इस चर्चा को हम और आगे बढ़ाएंगे, लेकिन फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
स्वागत है आप सभी का ब्रेक के बाद। तो अभी हम Rakshabandhan पर चर्चा कर रहे थे। आचार्य जी ने हमें बताया कि क्या सामाजिक महत्व है और क्या धार्मिक महत्व है Rakshabandhan के त्योहार का। आचार्य जी, अब मैं ये पूछना चाहूँगी, क्योंकि Rakshabandhan को कहा जाता है कि वो भाई बहन का त्योहार है, लेकिन एक सवाल मेरा ये रहेगा कि मान लीजिए अगर कभी कोई ऐसी परिस्थिति बनती है जो बहन अनुपस्थित है, तो क्या बहन की अनुपस्थिति में आ, कभी बेटी अपने पिता को राखी बांध सकती है या फिर पत्नी अपने पति को राखी बांध सकती है? ऐसा हो सकता है क्या?
देखिए, ऐसा है कि शास्त्रीय बातें हैं कि यह Rakshabandhan की जो परंपरा है, उस परंपरा में
जी। हम्म। हम्म।
पहले जब परंपराएं थीं, परंपराएं धीरे धीरे बदल रही हैं, लेकिन अभी भी कुछ परंपराएं बची हुई हैं।
हम्म। हम्म।
पहले जब लोग स्नान ध्यान करते थे, Rakshabandhan का त्यौहार आता था तो विद्वानों के घर जाते थे और अपने गुरु से Rakshabandhan बंधवाते थे।
हम्म।
गुरु रक्षा, Rakshabandhan का मतलब होता है, जिन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम प्रतिबधनामि रक्षे माचल माचल। ठीक है ना। तो लोग अपने विद्वानों से, गुरुजनों से उनके घर पर जाकर के Rakshabandhan बंधवा कर आशीर्वाद लेते थे। और जब परंपरा, यह परंपरा Rakshabandhan का बहुत नया नहीं है, ये Rakshabandhan का परंपरा लगभग छः वर्षों से है, छः हजार वर्षों से ये Rakshabandhan की परंपरा संस्कृत साहित्य के इतिहास में स्पष्ट वर्णन है कि छः हजार वर्षों से ये Rakshabandhan की परंपरा चली आ रही है। और परंपरा का एक मैं राजा बलि, बामन, बामन और भगवान विष्णु की जो परंपरा भी बताएं, वो भी परंपरा है, उस परंपरा को भी बहुत कई हो गए। तो रक्षा सूत्र जो है वह विद्वान बांधते थे और विद्वानों के द्वारा भक्त लोग बांधते थे। और लक्ष्मी जब बांधी विष्णु को प्राप्त करने के लिए, तो उसके बाद से बहन बांधने लगी अपने भाई को। ये भी परंपरा बहुत श्रेष्ठ है और शास्त्रीय है। किंतु आपका प्रश्न है कि भाई पत्नी रक्षा सूत्र बांधे, और देखिए कन्या तो किसी को रक्षा सूत्र बांध सकती है, पत्नी को रक्षा सूत्र तो नहीं बांधना चाहिए। किंतु कन्या जो है, कुंवारी कन्या जिसका विवाह नहीं हुआ हो या कोई भी विवाहिता कन्या भी रक्षा सूत्र तो बांध ही सकती है। इसलिए अगर बहन किसी का नहीं आई हो, कोई मान लीजिए देश विदेश में है, अमेरिका में, जापान में अगर है तो अगर वहाँ भेज देती है, वह कहती है भाई मेरे निमित्त बाँध दो, तो चचेरी बहन है या कोई भी अगल बगल की जो बहन है जिससे बहन के रिश्ते हो बाँध दे, या कन्या भी बाँध सकती है, बंधवाना चाहिए। पत्नी से Rakshabandhan नहीं बंधवाना चाहिए।
जी, मान लीजिए अगर कोई बहन है वो दूर विदेश में रहती है, उन्होंने अपने भाई के लिए राखी भेजा, तो माँ बांध सकती है अपने बेटे को?
ये प्रश्न थोड़ा सा क्लिष्ट है, <laughs> बड़ा क्लिष्ट प्रश्न है। माँ तो आशीर्वाद दे सकती है, Rakshabandhan तो नहीं बांधेगी, माँ तो आशीर्वाद देगी।
जी।
कोई कोई कन्या ही बांधे या किसी आचार्य के द्वारा अगर बहन भेजी है तो किसी आचार्य के यहाँ, गुरु के यहाँ चले जाए और वो रक्षा सूत्र बंधवा ले तो अच्छा रहेगा, माँ से आशीर्वाद ले ले।
जी। हम्म। हम्म। जी, ये जो त्योहार है, ऐसा कहा जाता है कि हिंदुओं का प्रमुख त्योहार है, लेकिन अगर हम हिंदू से बाहर धर्म की अगर बात करें तो जैनिज़्म हो गया या फिर सिख हो गए, तो उनमें भी काफ़ी ज़ोरों शोरों से इस त्यौहार को मनाया जाता है, ऐसा हमने देखा है। और अगर सिर्फ भारत ही नहीं, भारत से बाहर की भी बात करें तो मॉरिशस हो गया, नेपाल हो गया, वहाँ पे भी लोग Rakshabandhan को धूमधाम से मनाते हैं। तो इसके पीछे आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ऐसा है कि हर भाई का कोई बहन होता है और जिस भाई का बहन नहीं होता वो बहन बनाता है किसी को, धर्म का बहन बनाता है और धर्म का बहन बनाकर उनसे रक्षा सूत्र बंधवाता है।
जी।
तो रक्षा सूत्र तो कल्याण के लिए है, दीर्घायु की कामना के लिए है। बहन अपने भाई के दीर्घायु की कामना करती है कि मेरा भाई अमर रहे, सौ वर्ष तक जिंदा रहे, हमारे भाई रहेगा तो मैं अपने मैके जाऊंगी, ससुराल से मैके जाऊंगी तो मेरा घर में आनंद होगा। और स्वाभाविक है, अगर किसी का भाई, माता पिता का मृत्यु हो गई है, अगर उसका भाई और भाई अगर जिंदा है तो उसको लगता है मेरे जीवन में सब कुछ है।
हम्म।
इसलिए भाई के दीर्घायु की कामना के लिए बहनें जो बांधती हैं और आचार्यगण अपने भक्तों की दीर्घायु की कामना के लिए बांधते हैं, ये मांगलिक है। इसलिए अगर बहन विदेश में है और राखी के लिए रुपया भी भेज देती है तो उससे खरीद करके किसी कन्या से, किसी विद्वान से बंधवा लेना चाहिए।
जी। अगर कई बार आचार्य जी हमने ये भी देखा है, आजकल ये काफ़ी हम देख रहे हैं कि कई लोग हैं जो वो तर्क देते हैं कि Rakshabandhan जैसे अगर त्यौहार हो गया, Rakshabandhan हो गया, तीज हो गया, करवा चौथ हो गया, जितिया हो गया, तो कई लोग हैं वो तर्क देते हैं कि ये महज एक दिखावा है, मन में अगर श्रद्धा है तो फिर व्रत रखने का या फिर ये त्यौहार करने का कोई भी आवश्यकता नहीं है ये सब त्यौहार मनाने के लिए। तो उन लोगों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे, उन लोगों से आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं संपूर्ण भारत ही नहीं संपूर्ण विश्व के लोगों को ये संदेश देना चाहूँगा कि भारत मेरा महान है।
जी।
इस भारत की जो संस्कृति है और जो संस्कार है वो दुनिया में कहीं देखने को नहीं मिलेगा। इसलिए भारत के जो भारतीय सभ्यता है इसको देश विदेश सभी लोग पसंद करते हैं और सबों के हृदय में भारतीय सभ्यता और संस्कृति है और यहाँ का संस्कार। इसलिए भारत महान है, भारत की महिमा महान है, आज से नहीं, जब से आदिकाल से, आदिकाल से। इसलिए इसमें ढकोसला कहीं नहीं है। जितनी भी चीज़ें हैं बिल्कुल वैज्ञानिक दृष्टिकोण है हर चीज़ों का। हमारे ऋषि महर्षियों ने जितना भी चीज़ों का निर्माण किया है उसके पीछे लॉजिक है, विज्ञान।
जी। हम्म। हम्म।
एक साधारण मैं आपको एक दृष्टांत दे रहा हूँ कि हम लोग कहते हैं कि आपको सूर्य की महादशा चल रहा है, सूर्य खराब है, सूर्य को प्रसन्न करने के लिए सूर्य को अर्घ दें, तांबे का लोटा होना चाहिए, लाल चंदन होना चाहिए, है ना, और रक्त पुष्प होना चाहिए।
जी।
तो सूर्य में बारह रश्मियां हैं और बारह रश्मियों का जो वेव है वो सीधे पृथ्वी पर पड़ता है। सूर्य अगर न उगे तो सारा पृथ्वी नष्ट हो जाएगा।
जी।
इसलिए लाल वस्त्र पहन करके कहता है सूर्य का आराधना करने के लिए, उसमें विज्ञान है। तांबा एक मेटल है
हम्म।
और लाल रंग जो है वो सूर्य की रश्मियों को आकर्षित करता है, इंप्रेसिव करता है।
जी।
इसलिए वो मेटल से जब धारा गिरती है जल की, और लाल चंदन जो है वैज्ञानिक दृष्टिकोण है।
जी।
लाल चंदन में कई चीज़ें पाया जाता है विज्ञान के दृष्टिकोण से।
अच्छा आचार्य जी, ये अब चलन में आ गया है, हम बाजार जाते हैं तो रंग बिरंगी राखियाँ देखने को मिलती है। अब तो चांदी की राखी, सोने की राखी, पता नहीं किस किस तरह की राखी अब बाजार में अब हमें मिल जाती है। लेकिन अगर हम पुराने समय में जाएं तब तो ऐसी कोई फैशनेबल राखियाँ रहती भी नहीं थी। तो उस वक्त जो रक्षा सूत्र होते थे उसके ए, मतलब उसके ये पे क्या बांधते थे रक्षा सूत्र, जैसे मौली धागा हो गया।
देखिए ऐसा है कि मोली धागा मैं जो पहना हूँ, देखिए हम मेरे हाथ में जो देख रहे हैं आप, यही मोली धागा था उस समय।
तो जी। जी।
इसी को रक्षा सूत्र कहते हैं। रक्षा सूत्र के कई रूप हैं,
हम्म।
कई रूप हैं। अब देश काल परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन है। अगर मान लीजिए कोई बहुत बड़ा आदमी है, बहुत पैसा उसके पास है, तो सोने की राखी बहन बांध देती है, भाई उसके बदले में दुगना दे देता है, चांदी का राखी बांधती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उसके बाद भी मैं ये सब कुछ जो इच्छा हो अपने भाई को सजाएं, सजाना चाहिए बहन को, और बहन को अपने भाई को सजा कर रखना चाहिए।
और मैंने ये भी सुना है कि Rakshabandhan वाले दिन अगर भाई अपनी बहन को कोई तोहफा, अगर कोई भेंट नहीं देता है तो वो दरिद्र होता है। ये इसमें कितना सच है?
सच्चाई है। बहन कोसों दूर से भाई को बांधने आती है, गाड़ी से आती है, हवाई जहाज से आती है, खर्चा करके आती है और बरसों बाद आती है, और उसे उम्मीद रहता है कि मैं वो कुछ लेकर आई है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
इसका दृष्टांत है भगवान कृष्ण, सुदामा जी कृष्ण के यहाँ गए तो बहुत गरीब थे सुदामा जी, लेकिन वो तंडुल लेकर गए तो उनको संपूर्ण ऐश्वर्य मिल गया।
हम्म।
तो भाई के पास अगर बहन रक्षा सूत्र लेकर आई है, बड़ी, बहुत बड़ी कामना लेकर आई है, दीर्घायु की कामना लेकर आई है, और वर्ष में एक बार भाई हजार, बहन हजारों बार आवे, किंतु Rakshabandhan के दिन अगर बहन आई या भाई गया तो लेकर जाना चाहिए। अगर खाली हाथ जाएगा तो उसे आशीर्वाद नहीं मिलेगा। आशीर्वाद तो तभी फलीभूत होता है जब आप कुछ उपहार देते हैं। उपहार शौक का होता है, श्रद्धा का होता है और सामर्थ्य का होता है।
जी।
तो भगवान थे कृष्ण, तो राजा थे और भगवान थे, उन्होंने सुदामा जी को ऐश्वर्य दे दिया। भाई अगर लाख रुपए महीना ही कमाता है तो दस, दस पाँच हजार रुपये तो अपनी बहन को दे ही सकता है, देना ही चाहिए। नहीं देगा तो बहन का मन दुखी होगा और दुखी मन क्या आशीर्वाद देगा, विचार कर सकती हैं आप।
हम्म।
इसलिए भाई को जरूर कुछ देना चाहिए उपहार अपन बहन को, और सार्थक उपहार देना चाहिए।
जी।
सार्थक उपहार माने मुद्रा देना चाहिए, कुछ चांदी दे, कुछ सोना दे, और नकदी भी दे तो कोई ऐसा दे जो ठीक रहे, भारी भरकम दे।
जी।
भारी भरकम आशीर्वाद के लिए भारी भरकम श्रद्धा चाहिए, भारी भरकम निष्ठा चाहिए, है ना। जिस तरह से सुदामा जी भारी निष्ठा लेकर गए भगवान कृष्ण के यहाँ, और कुछ नहीं था, उसके बाद भी तंडुल लेकर गए, है ना।
जी। जी, तमाम
बहुत बहुत कष्ट से देना चाहे, भगवान ने जबरदस्ती छीन कर ले लिया, अंतर्जामी भगवान थे, तो भारी भरकम ऐश्वर्य उनको दे दिया। तो भारी भरकम देना ही चाहिए।
जी, तब
आप कुछ लेकर जाएंगे तो कुछ मिलेगा, खाली हाथ जाएंगे तो खाली ही लौट कर आएंगे।
बहुत सही कहा आपने आचार्य जी, बहुत सही कहा। इन तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे स्टूडियो आए, आपने हमारे दर्शकों को तमाम जानकारियां दी। तो आपके मन में जो दुविधा थी ये आचार्य जी ने बता दिया, साफ कर दिया कि 12 अगस्त को राखी मनाएं और शुभ मुहूर्त जो है वो सुबह 7:30 बजे तक का है। और पूरे samacharplus की टीम से आप सभी को Rakshabandhan की हार्दिक शुभकामनाएं। आप ये त्यौहार मनाएं और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने किस तरीके से इस साल की राखी मनाई। फिर होगी मुलाकात, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।